दोस्तों नमस्कार, मैं गीता कोचर एक बार फिर से आप सभी के समक्ष उपस्थित हूँ अपने चैनल और Abhishekk Bhatnagar चैनल के माध्यम से। आज बात करेंगे अंक 28 के बारे में। एक दस उन्नीस और अट्ठाईस को जन्मे व्यक्तियों का मूलांक एक होता है, परंतु सभी की जीवन शैली काफ़ी अलग होती है। जहां एक संपूर्ण रूप से सूर्य के प्रभाव को लेकर रहता है, वहीं दस थोड़े कम प्रभावयुक्त होता है, परंतु 19 कार्मिक अंक के चलते जब तक सही कर्मास के अंतर्गत काम करता रहता है उसे संपूर्ण सूर्य के फल मिलते हैं, परंतु जैसे ही वो अपने कर्मास से विमुख होता है या गलत कार्यों की तरफ जाता है, वहीं उसके जीवन को नकारात्मक परिणाम देखने को अवश्य मिलते हैं। और अंतिम अंक है 28, जिसके बारे में आज मैं बात करूंगी। चंद्र और शनि के संयोग से बनने वाला जो सूर्य का अंक है वो सूर्य के प्रभावों को उस तरह नहीं दिखा पाता जिस तरह सूर्य के प्रभाव होते हैं, यानी कि अपने जीवन में वो सूर्य से संबंधित वो सक्षमता, वो सफलता नहीं पा पाता जिसका वो हकदार होता है मूलांक एक के चलते। जैसा कि हमें मालूम पड़ता है कि चंद्र और शनि दोनों अंकों के संयोग से मूलांक एक बनता है यहाँ पर 28 के अंक वाले व्यक्तियों के लिए। तो इस तरह के व्यक्ति काफ़ी भावनात्मक, समझदार, सहनशील, मेहनती, प्यार करने वाले, अपने रिश्तों को अहमियत देने वाले होते हैं, परंतु कहीं ना कहीं इन्हें अपने प्यार और परिवार से वो संपूर्ण सुख नहीं मिलता जिसके ये हकदार होते हैं। इस वजह से इनके जीवन में कुछ तनाव, कुछ फ्रस्ट्रेशन बनी रहती है और समय-समय पर ये उस तनाव के चलते स्वयं अपने ही विचारों में इस तरह से खो जाते हैं कि उनका जीवन कहीं ना कहीं उन्हें नेगेटिव या अर्थहीन लगने लगता है। तो ऐसे व्यक्तियों को चाहिए कि वो अपने आप को संपूर्ण समय दें, अपने आप को निखारने में समय लगाएं, किसी भी तरह के नकारात्मक प्रभाव को या व्यवहार को अपने ऊपर हावी ना होने दें। अगर आप अपने आप को संपूर्ण आत्मनिर्भर और आत्मविश्वास युक्त रखते हैं तो आपका जीवन सफल सक्षम होगा। आप एक सफल व्यवसायी, इंजीनियर, डॉक्टर या सफल चिकित्सक भी बन सकते हैं। तो अंक 28 वालों के लिए आज का मेरा ये थोड़ा सा विश्लेषण था। आशा है आप सभी को पसंद आएगा। अगर आपको कोई और जानकारी चाहिए 28 के विषय में तो प्लीज़ आप दिए गए नंबर्स पर कांटेक्ट कीजिए या हमें मैसेज कीजिए। Thank you so much.